तो हाई गाइस वेलकम बैक टू न्यू वीडियो आई हो आप सब बढ़िया मैं भी बढ़िया टीन्च और आज के व्लोग इश्राथ खेतों के साइड से जोगी काफी ज़्यादा ख्राब के बड़े भी काफी ज़्यादा हो चुके जाक हैं और यहां पर आया था मैं पत्ते काचने के लिए बेड़ बोक्री कीश्री लेने है एक तो रात ताइम लगाएगे इसको लिखाता हूं आपको यह गाइज पत्ते रिखाता हूं आपको फ्रंट वाले कैमरे से यह गाइज और इस बाले पेड से काटे है मैंने और यह आसवास का बैक्डाउंट कैसा कमेंट में जरूर बताना और यहां नीचे है यहां गाइज नीचे रखे हुए है लकडी और यह लकडी को हमने सिश्टर के सादिया तो खाना बनाने के लिए जिलाते यह वाली देशी जुगार करते है लकडी का और एकदम लोकों को ब आप किया और यहां पाडी वासम उसे बूलते ऊंचाव थी और दिखाताओ आप यहां आपको अपर भिकार यह काटी यहहां पर यह ऐसादी आ कि चाच्यु की सादिया तो इसलिए काटी हूई है तो दिखाताओ आपको यह जो की सिश्टर की सद्दी इसलिए हुई है और यहां उपर है जो कि चाचु की साधी है तो इसलिए एकाटी हुई है और गाईस यहां गेओं बहुए हुए लोकोंने मँदे गेओ ने इतने जादा ग्रोथ नहीं की और बहुत ज़ादे छोटे ऐसे भी एक दरिकाते हूं आपको यह देख सकते ूख यह साख़ी छोटे आए यह नीचे वाला खेत हमारा है मागर इसमें भी छोटे-छोटे हैं जो कि गाईज ममा आ चुके है और मैंने पानी मुगा आया था और आ चुका है पानी तो पीते हैं गाईज पानी काफी ज्यादा ठंडा है गाईज तो पीते गाईज फिर मिलते आपके साथ यह जो कि गाईज बहुत बड़े बड़े डाल है और उनको ममा जी काट रहे है अभी और गाईज मेरे से एक मेश्टेक हो चुकी है और मैंने ममा से पानी मंगा लिया और यहां पे पानी निकला हुआ है नीचे तो गलती से मैंने मंगा लिया है तो आप पी लेते हैं इसे ही तो दिखाता हूं आपको कहा निकला हुआ है पानी यहां पे गाईज अंदर से निक थोड़ थोड़ पानी आ रहा है भी तो मैंने सही किया पर ना पेने के लिए थे होता नहीं तो गाइज बैक्ग्राउंट यहां पे लगे हुए है फूल और गाईज वीडियो अच्छा लगे तो बीडियो का लाइक करना अगर चैनल पर नहीं हो तो तो सस्क्राइब धा यूटूब चैनल और मिलते नेक्ष ब्लॉग में तब तक बाय गईस थैंक्स पूर विचिंद्ध वीडियो लाइक दिस बीडियो और मिलते नेक्ष ब्लॉग में तब तक बाय गईस